कभी कभी ऐसा होता है ना कि kurkure खाने का मन होता है और मार्केट जाने का भी नहीं, दुकान तो बिल्कुल नहीं। तो आज हम बनाएंगे घर पे बहुत ही आसान रेमेडी के साथ में। mahi Village recipe में आप सभी का स्वागत है। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं tedhe medhe या kurkure जो मार्केट में पैकेट के हिसाब से मिलते हैं। आज हम बनाएंगे और 6 महीने के लिए स्टोर भी करेंगे। तो बहुत ही इजी और सरल तरीका लेके आए हैं। तो आपको मैंने 2 दालें दी हैं, अरहर की और चने की दाल, जिसको आप पसंद करते हैं उसका आप बना लीजिए। उसके बाद में करना क्या है, आपको इस तरह का आटा बनाना है। आटा का जो आप रखना है आपको बहुत ही पतला रखना है। और ये मैंने लिया है चावल। तो एक कटोरी आपने जैसे दाल लिया है तो उसका आधा कटोरी आपको चावल लेना है। तो आधा कटोरी चावल का भी आटा बना लीजिए। दोनों को हमने साथ में आटा बना लिया है। इसके बाद हम किसी कटोरी या कप या चम्मच से मेज़रमेंट करेंगे। बहुत ज़रूरी है मेज़रमेंट करना, तो आप किसी एक चीज़ से मेज़रमेंट लेके चलें। तो मैंने एक चम्मच ली है, इसी से सारा मेज़रमेंट कर रहे हैं। तो आप भी एक कोई कप या कटोरी ले लीजिए। तो हमने एक कप अपना जो दाल का आटा होता है उसी को हमने डाला है, जो अभी हम बेसन भी कह सकते हैं या फिर अरहर की दाल का भी कह सकते हैं। तो एक चम्मच मैंने बेसन लिया है और उसमें डाला है हमने थोड़ा सा अपना टेस्ट के अनुसार नमक। और फिर इसके बाद में बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा आपको ज़्यादा नहीं डालना है, मैक्सिमम एक चुटकी डालना है। और इसके बाद में आधा चम्मच हमने जीरा लिया है। और इसके बाद में हमने लिया है आधा चम्मच चावल का आटा। तो एक चम्मच हमारा हो गया बेसन और आधा चम्मच हो गया हमारा चावल का आटा। आप इसकी जगह पे चावल के आटे की जगह पे सूजी भी मिक्स कर सकते हैं और नहीं तो आप गेहूं का आटा भी मिक्स कर सकते हैं। तो आपके जो समझ में आता है वो कर लीजिए। इसके बाद में आप पाव भाजी मसाला लीजिए या फिर मैगी मसाला जो घर पे आता है वो भी आप डाल सकते हैं। इसको डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे ना आपका टेस्ट बहुत ज़्यादा निखर के आएगा। तो आप अगर बच्चों को बना रहे हैं या फिर अपने लिए बना रहे हैं ना, तो फिर ये थोड़ा सा मसाला आप डाल दीजिए। अगर आप बड़ों को बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा उसमें ना लाल मिर्च वगैरह डाल दीजिए। अभी हम इसमें सादा बना रहे हैं क्योंकि छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो उसीलिए हम उसको सादा बना रहे हैं। तो आप इस पर थोड़ा सा ध्यान रखें, यहाँ पे आप मिर्च भी मिक्स कर सकते हैं। और इसके बाद में हमने डाला है 1 कप पानी। तो उसी से हम सारा मेज़रमेंट कर रहे हैं। तो इसी के बाद में थोड़ा थोड़ा करके हम पानी मिक्स करेंगे। तो लगभग अभी 3 कप हमारा पानी हो गया है। इसके बाद में फिर से हमने 1 कप पानी डाला है और इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो हमें इसको अभी यहाँ गैस से पहले ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको ना मैक्सिमम 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो इसमें जो आपको लगता है ना गांठ जैसी पड़ रही है, उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें गांठ वगैरह ना पड़े और अच्छे से ही हमारा आटा बहुत अच्छे से सेट हो जाए। तो इसको इस तरह आप चम्मच से चलाते रहिए तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। इसमें क्या रहता है कि आप अगर अभी इसको कर लेते हैं ना, फिर हमें आगे चल के गैस पे ज़्यादा काम नहीं बचता है। तो अभी इसको आप थोड़ा सा ना यहाँ पे अच्छे से चला लीजिए और फिर इसको मैक्सिमम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दीजिए, अगर आपके पास टाइम है तो। अगर नहीं है तो आप फिर इसके बाद गैस में भी डायरेक्ट चढ़ा सकते हैं, लेकिन हमारा ये रहेगा कि आप ना 10 मिनट तो छोड़ के चलें। लेकिन अभी इसमें क्या है, थोड़ा सा पानी कम हो गया है, क्योंकि आप 10 मिनट जब रखते हैं ना तो चावल का आटा होता है वो पानी थोड़ा सा ज़्यादा लेता है। तो इसको ना 10 मिनट आप ज़रूर ऐसे ही डालें ताकि हमारा आटा बहुत अच्छे से सेट हो जाए। अगर आप अभी तक हमारे फैमिली का हिस्सा नहीं बने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाए ताकि एक नई वीडियो आपको हर रोज़ मिलती रहे। तो अभी आप देखो ये आटा जब अच्छे से फूल जाता है ना तो इसका ना कलर भी चेंज हो जाता है और आटा का ना जो पार्ट है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। तो आप देखो उसको, मतलब इतना पतला आपको रखना है। तो अभी ये लगभग हमने 10 मिनट रखा है और ये अच्छे से सेट हो चुका है। इसके बाद में हम चलेंगे गैस पे। गैस पे थोड़ा सा काम हमारा और बचता है, फिर उसके बाद में हमारे kurkure बनेंगे जो सबसे अलग होंगे। और इसका पार्ट क्या रहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये तरीका बहुत अच्छा है। इसमें क्या है कि हमारा ये रहता है कि हम ज़्यादा टाइम तक स्टोर भी करके रख सकते हैं और ख़राब भी नहीं होता है। तो ये kurkure बनाने का बहुत अच्छा तरीका होता है जो मैं हमेशा बनाती हूँ और रखती भी हूँ। इसके बाद में हमने डाला है थोड़ा सरसों का तेल। इससे क्या है कि हमारा जो आटा है ना गैस पे वो चिपकेगा नहीं। तो फिर ऐसे थोड़ा सा सरसों का तेल आपको डाल लेना है और थोड़ा सा आपको कलर मिक्स कर लेने हैं। तो कलर आपको ड्राई फ्रूट्स मिक्स करने हैं जो मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। इससे क्या है ना हमारे kurkure दिखने में भी थोड़ा से अच्छे लगते हैं। जैसे हमारे kurkure बनते हैं ना, पैकेट वाले आते हैं, सेम वैसे ही बनेंगे और बहुत अच्छे लगेंगे। तो थोड़ा सा आप ड्राई फ्रूट्स कलर आते हैं वो मिक्स ज़रूर कर लीजिए। तो इसके बाद में ना आपको कलछी को ना कंटिन्यू चलाते रहना है। गैस का फ्लेम एकदम ज़ीरो रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, क्योंकि आप ज़्यादा रखोगे फिर उसमें क्या है ना आपका आटा चिपकता है। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे काम आपको पड़ जाता है, लेकिन पार्ट यहाँ पे ये भी है कि आप इस तरह kurkure अगर बनाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम के लिए आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इस तरह आप बना के ढेर सारे रख लीजिए और डिब्बे में पैक करके ज़रूर रखिए। तो ये बहुत अच्छा तरीका होता है। मैं हमेशा अधिकतर यही तरीका अपनाती हूँ और बहुत ही सरल भी होता है और इससे क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम के लिए हम स्टोर भी कर सकते हैं। अभी आप देखो इसका पार्ट ना कम हो रहा है, ये गाढ़ापन आ रहा है इसमें, तो आप ना इसको थोड़ा थोड़ा चलाते रहिए। बाकी जब आप सरसों का तेल डालते हो फिर इसके बाद में ये चिपकेगा बिल्कुल नहीं, तो इसमें आप थोड़ा सरसों का तेल इसमें ज़रूर डालिए ताकि इसमें जो चिपकना है वो बंद हो जाए। तो अभी आप देखो ये लगभग पक चुका है बहुत अच्छे से। इसको अब हम उतार लेंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो मैक्सिमम आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आपको 10 मिनट लगता है इसको एकदम ज़ीरो फ्लेम पे छोड़ने पे। 10 मिनट के बाद में ये बहुत अच्छे से बन जाता है। तो अभी आप देखो बहुत अच्छे से ये बन गया है। डो आपको सेम ऐसा ही रखना है, ज़्यादा आपको पतला नहीं रखना है, ताकि हमारे kurkure जो बने बहुत क्रिस्पी बने और बहुत ही अच्छे बने। तो ये अभी लगभग ठंडा होने वाला है और इसको हम अब kurkure बनाएंगे। तो इसके बाद में एक बर्तन में आप कोई घर पे जो पॉलीथीन पड़ी है ऐसी, जिससे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं, उसको इस तरह रख लेना है और इसमें जो हमारा डो है इस तरह हमें डाल लेना है। तो इसके बाद में आप क्या करेंगे, इसका जो कोना होता है वो हम थोड़ा सा कट करेंगे और उससे हमारे kurkure बहुत अच्छे बनेंगे। तो जितना पार्ट kurkure का होता है उतने उतने साइज़ के हम बना लेंगे। तो इस तरह ना बहुत आसानी से बना सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा झंझट नहीं होता है और ज़्यादा से ज़्यादा आप बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आप देख लीजिए बहुत आसानी से ये बन जाता है। देखिए बहुत सारे मैंने बनाए हैं और बहुत आसानी से बन जाता है, इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत भी नहीं आती है। और इस तरह आप बना के और मैक्सिमम 1 या 2 दिन में बहुत आसानी से बन जाता है और सूख भी जाता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.